नमस्कार दोस्तों, प्राउड इंडिया के ब्लॉग में आपका फिर से स्वागत है और आज मैं आपको एक ऐसे किले के बारे में बताने जा रही हूँ जो बेहद ही हंटेड किला है। इसको भूतिया किला भी कहा जाता है और इस किले का नाम है भानगढ़ किला। यह केवल शाम छह बजे तक खुला रहता है। भानगढ़ किले को भूतिया बताने के पीछे कई कहानियाँ हैं। वैज्ञानिकों ने इन भूतिया कहानियों को खारिज कर दिया है, लेकिन यहाँ के लोगों का कहना है कि यहाँ अजीब अजीब सी घटनाएँ होती रहती हैं। भानगढ़ का किला भारत के सबसे भूतिया स्थान के नाम से जाना जाता है और यह किला तभी शायद सबसे बड़ा अनसुलझा रहस्य बना हुआ है। तो चलिए जानते हैं कि क्या है वे रहस्य जिसके कारण ये किला भूतिया बना हुआ है। भानगढ़ राजस्थान के अलवर ज़िले में स्थित एक शानदार किला है, जो कि बहुत ही विशाल आकार में तैयार किया गया है। तीन तरफ़ से पहाड़ों से घिरे इस किले में बेहतरीन शिल्प कलाओं का प्रयोग किया गया है। इसके अलावा इस किले में भगवान शिव और हनुमान की बेहतरीन और अति प्राचीन मंदिर स्थित है। इस किले के कुल पाँच द्वार हैं और साथ ही साथ एक मुख्य द्वार भी है। इस किले के निर्माण में इस्तेमाल किए गए मज़बूत पत्थर प्राचीन काल से आज भी वैसे के वैसे ही हैं। भानगढ़ किला जो देखने में जितना शानदार है, उसका अतीत उतना ही भयानक है। आपको बता दें कि भानगढ़ किले के बारे में प्रसिद्ध एक कहानी के अनुसार भानगढ़ की राजकुमारी रत्नावती, जो कि अपने नाम के अनुसार ही बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, उस समय उनके रूप की चर्चा पूरे राज्य में थी और साथ में देश के कोने कोने के राजकुमार उनसे विवाह करने के इच्छुक थे। उस समय उनकी उम्र महज 18 वर्ष थी। कई राज्यों से उनके लिए विवाह के प्रस्ताव आ रहे थे। इसी दौरान वह एक बार अपनी सखियों के साथ बाज़ार निकली। राजकुमारी रत्नावती अपनी सखियों के साथ एक इत्र की दुकान पर पहुँची और वह इत्रों को अपने हाथ में लेकर उनकी खुशबू ले रही थी। उसी समय उस दुकान से कुछ दूर एक व्यक्ति खड़ा होकर उसे बहुत ही देर से घूर रहा था। वह उस राज्य का आदमी नहीं लग रहा था। वह आदमी काले जादू का महारथी था। ऐसा बताया जाता है कि वह राजकुमारी के रूप का दीवाना था और उनसे बेहद ही प्रेम करता था। वह किसी भी तरह से राजकुमारी को हासिल करना चाहता था। इसलिए उसने उस दुकान पर आकर एक इत्र की बोतल, जिसे कि रानी पसंद कर रही थी, उसने उस बोतल पर काला जादू कर दिया, जो राजकुमारी के वशीकरण के लिए था। जादू ऐसा था कि जो भी उस इत्र को लगाएगा, वह तांत्रिक के प्यार में सम्मोहित होकर उसके पास खिंचा चला जाएगा।
राजकुमारी को बोतल मिली तो सही, पर वह एक बड़े पत्थर के ऊपर गिरकर टूट गई। अब वह पत्थर तांत्रिक के प्यार में सम्मोहित होकर उसकी तरफ़ बढ़ा। तांत्रिक को लगा कि रानी रत्नावती आई है तो उसने उसको सीधे अपनी छाती के ऊपर बैठने को कहा। फिर वह बड़ा पत्थर जाकर सीधा तांत्रिक की छाती के ऊपर गिरा और उसको कुचल दिया, लेकिन मरने से पहले उसने भानगढ़ की बर्बादी का श्राप दे दिया था। इस घटना के कुछ वक्त बाद एक युद्ध हुआ, जिसमें भानगढ़ तबाह हो गया और यहाँ रहने वाले लगभग दस हज़ार लोग मारे गए। रानी रत्नावती भी तांत्रिक के शाप से बच नहीं सकी और उसकी भी मौत हो गई। एक ही किले में एक साथ इतने बड़े कत्लेआम के बाद वहाँ मौत की चीखें गूंज उठी। आज भी उस किले में उनकी आत्माएँ भटकती हैं। अगर ग्रामीण लोगों की माने तो वो कहते हैं कि यहाँ पर एक और घटना घटी थी। वह घटना यह थी कि यहाँ पर एक साधु रहते थे और महल के निर्माण के वक्त उन्होंने चेतावनी दी थी कि महल की ऊंचाई कम रखी जाए ताकि परछाई इनके पास तक न पहुँचे। लेकिन महल बनाने वालों ने इस बात को ध्यान नहीं रखा और अपनी मर्ज़ी से महल को बनाया और महल की परछाई उस साधु की कुटिया तक पहुँचने लगी। साधु ने गुस्से में श्राप दे दिया कि भानगढ़ तबाह हो जाए। एक तीसरी कहानी के अनुसार 1720 में भानगढ़ इसलिए उजड़ने लगा क्योंकि यहाँ पर पानी की कमी थी। सत्रह में अकाल पड़ा, जिससे यहाँ की आबादी खत्म हो गई और इससे भानगढ़ पूरी तरह से उजड़ गया। फ़िलहाल इस किले की देखरेख भारत सरकार के द्वारा की जाती है। इस किले के चारों ओर कुछ सर्वे के लिए भारत की टीम भी मौजूद रहती है। सरकार ने सख्त हिदायत दे रखी है कि सूर्यास्त के बाद इस इलाके में किसी भी व्यक्ति के लिए रुकना मना है। भानगढ़ के किले में जो भी सूर्य अस्त के बाद गया है, वह कभी वापस नहीं आया। कई बार लो, लोगों को रूहों ने परेशान किया है और कई लोगों को अपनी जान से भी हाथ धोना पड़ा है। इस किले में मारे गए लोगों की आत्माएँ अब भी वहीं भटकती हैं। कई बार इस समस्या से रूबरू भी हुआ गया है। एक बार भारतीय सरकार ने अर्धबल सैनिकों की एक टुकड़ी यहाँ लगाई थी ताकि इस बात की सच्चाई को जाना जा सके, लेकिन वह भी असफल रही। कई सैनिकों ने रूहों के इलाके में होने की पुष्टि करी थी। इस किले में जब भी आप अकेले होंगे तो आप तलवारों की आवाज़ और लोगों की चीखों को महसूस कर सकते हैं। इसके अलावा इस किले के भीतर महिलाओं के रोने की आवाज़ और उनकी चूड़ी खनकने की आवाज़ सुनाई देती है। किले के पिछले हिस्से में जहाँ की एक छोटा सा दरवाज़ा है, उस दरवाजे के पास बहुत ही अंधेरा रहता है।
कई बार वहाँ पर किसी के बात करने की और एक विशेष प्रकार की गंध को महसूस किया गया है, जो कि अजीबोगरीब है। किले में शाम के वक्त बहुत ही सन्नाटा रहता है। अचानक ही किसी के चीखने की भयानक आवाज़ गूंज उठती है। दोस्तों, अब सवाल यह है, क्या भानगढ़ सच में भूतिया है? यह वह सवाल है जिसका सही जवाब किसी के पास नहीं है। मानने वाले मानते हैं और जो नहीं मानते वह इसे कल्पना बोलते हैं। सच्चाई चाहे जो भी हो, भानगढ़ को गूगल के ऊपर काफ़ी सर्च किया जाता है और बड़ी तादाद में लोग यहाँ घूमने आते हैं। आपका इस बारे में क्या मानना है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे साथ बने रहिए। धन्यवाद।